यहाँ पे देखिए प्रश्न है कि ralet act से आप क्या समझते हैं? हमें बताना कि ये ralet act होता क्या है। देखिए यहाँ पे जो एक्ट देख रहे हैं ना, एक्ट का मतलब होता है एसीटी एक्ट का मतलब होता है कानून, यानी इस कानून का नाम था रालेट, तो इसको बोलेंगे ralet act. अर्थात ralet act क्या था उसी के बारे में हमें बताना है। तो ये ये जो ralet act था ये भारतीय लोगों के खिलाफ था, भारत के जो लोग थे उसी के खिलाफ ये ralet act लाया गया था। ऐसा इसलिए देखिए, जब हम लोग ब्रिटेन का गुलाम थे, किसके, ब्रिटेन के अंदर में थे, तो ब्रिटेन शासन के खिलाफ हम भारतीय लोग हमेशा क्या करते थे, हल्ला करते थे, ब्रिटेन शासन से लड़ जाते थे। तो हम क्रांतिकारियों को दबाने के लिए ही ये ralet act लाया गया था। तो आइए इसके डिटेल को हम उत्तर में देखते हैं कि ralet act आखिर होता क्या है। देखिए यहाँ उत्तर में, भारत में बढ़ती हुई क्रांतिकारी घटनाओं को दबाने के लिए, यानी भारत में जो ये क्रांतिकारी घटनाएं काफी बढ़ रहा था, तो इन घटना को दबाने के लिए ही ralet act लाया गया था। ralet act हम भारतीय क्रांतिकारी लोगों के खिलाफ था, जबरदस्ती हम लोगों को जेल में डाला जाता था ताकि क्रांति हम नहीं कर सके और ये क्रांतिकारी घटना ना हो, इसको दबाया जा सके। आगे देखिए, इसके अंतर्गत, इसके अंतर्गत मतलब ये जो ralet act है, इस एक्ट, इस कानून के अंतर्गत एक विशेष न्यायालय, न्यायालय का मतलब होता है कोर्ट, विशेष का मतलब होता है स्पेशल, तो एक स्पेशल कोर्ट के गठन करने का प्रावधान था। गठन करना मतलब बनाने का क्या था, प्रावधान था, उसमें एक नियम था। अब देखिए इस एक्ट के अनुसार, ये जो ralet act है, इस एक्ट के अनुसार किसी भी व्यक्ति को बिना सबूत एवं बिना वारंट के गिरफ्तार किया जा सकता था। अब देखिए कितना खराब कानून लाया था अंग्रेज सरकार ने कि हम भारतीयों को बिना सबूत का और बिना वारंट का भी गिरफ्तार कर सकता है, यानी हम कोई घटना को किए भी ना हो तो शक के दायरे में बिना सबूत बिना वारंट के हमें गिरफ्तार करके जेल में जेल में डाल भी सकता है। इसलिए कहा गया है कि इसलिए इसको मतलब ralet act को काला कानून भी कहा जाता है, क्योंकि इस कानून के द्वारा हम भारतीयों का काफी शोषण हुआ था।
तो मोटा मोटी हमें इसमें यह याद रखना है कि इस जो ralet act है, इस एक्ट के अंतर्गत एक विशेष न्यायालय, स्पेशल न्यायालय मतलब कोर्ट का गठन करने का प्रावधान था और हम भारतीय लोगों को बिना सबूत और बिना वारंट का कभी भी गिरफ्तार कर सकता है। इसलिए ये एक बहुत खराब कानून था, इसलिए इसको काला कानून भी कहा जाता है। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आया होगा। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें। धन्यवाद।